राजधानी में चल रहे छियालीसवीं जवाहरलाल नेहरू राष्ट्रीय विज्ञान गणित पर्यावरण प्रदर्शनी में देश भर से पहुंचे बच्चों ने एक से बढ़कर एक मॉडल का प्रदर्शन किया है। सभी मॉडल आधुनिक भारत की ओर इंगित करती नजर आ रही है, जिसे देखने स्कूली छात्रों के अलावा अन्य जनमानस का हुजूम प्रदर्शनी में उमड़ पड़ा है। इलाहाबाद से आए हुए छात्र सतवीर सिंह और अमन वर्मा ने उनके गाइड टीचर दिनेश प्रताप सिंह से मिलकर फार्मिंग रोबोट बनाया है। छात्र सतवीर ने फार्मिंग रोबोट के मॉडल की जानकारी दी। फार्मिंग रोबोट की खासियत यह है कि यह दस मशीनों का काम अकेले ही करता है, जैसे कि बीज की बुआई से लेकर फसल की कटाई तक हर प्रकार के काम इस मशीन के द्वारा किया जा सकता है। इसमें पानी, ईंधन की बचत भी होती है, साथ ही किसानों का समय भी बच जाता है।
मेरे रोबोट का नाम फार्मिंग रोबोट है और इसे बनाने में मेरे सहयोगी अमन वर्मा और मेरे गाइड शिक्षक दिनेश प्रताप बहादुर सिंह ने मेरी सहायता की है। ये रोबोट बीज की बुआई से लेकर के फसल की कटाई तक का हर काम करता है। ये लगभग दस मशीनों का काम एक साथ करता है, इसलिए इसको रखने के लिए स्पेस की भी कम आवश्यकता होगी और इसे ये यूनिक मशीन है और इसे ख़रीदने में भी किसानों को कम धन व्यय करना पड़ेगा, क्योंकि दस मशीनों क्या अगर हम ख़रीदते हैं वो बहुत ही एक्सपेंसिव हो जाती हैं, उनकी ऑपरेटिंग कॉस्ट बहुत ही अधिक हो जाती है। और सबसे ख़ास बात इसमें यह है कि इसमें एक सेफ्टी सिस्टम है जिसके माध्यम से हम खेत में आए हुए जानवरों को भगा सकते हैं और खेत की सुरक्षा भी कर सकते हैं। ये बीज की बुआई से लेकर के फसल की कटाई तक का हर काम करता है। जैसे कि इसमें बहुत सारी मशीनें हैं। पहली मशीन हमारी कंबाइन जैसी मशीन है, दूसरी मशीन हमारी एडजस्टेबल कंबाइन मशीन है, तीसरी मशीन हमारा इसमें मिक्सचर है, चौथी मशीन हमारी इसमें आलू निकालने के लिए मशीन है, पांचवी मशीन हमारी आलू बोने की मशीन है, छठी मशीन हमारी खाद डालने के लिए मशीन है, सातवीं मशीन हमारी मिट्टी को मुलायम करने के लिए मशीन है, आठवीं मशीन हमारी खेत जोतने के लिए मशीन है, नौवीं मशीन हमारी बीज डालने के लिए मशीन है और सबसे अंत में दसवीं मशीन हमारा सेफ्टी सिस्टम है, रडार सिस्टम है, जो बहुत ही हाईटेक है। और इस रोबोट को हम कहीं से भी किसी भी स्टेट से बैठकर जी पी एस के थ्रू या वाईफाई राउटर के थ्रू चलाया जा सकता है। इस इस रोबोट की लाग, लागत लगभग अगर हम इसे वास्तविक में बनाएंगे लगभग एक करोड़ के आसपास आएगी। अगर हम दस मशीनों अलग अलग खरीदेंगे उनकी लागत लगभग पाँच से छः करोड़ के आसपास आएगी, जो कि इससे कई गुना ज़्यादा महंगी पड़ेंगी। अतः इसको अगर हम मार्केट में बनाएंगे, कोई किसान इसे खरीदता है तो उसका धन भी कम व्यय होगा और उसके समय की बचत भी होगी, क्योंकि ये दस मशीनों का काम एक साथ कम समय में कर सकता है।
Science exhibition में दिल्ली से आई छात्र बीनू और माला ने मिलकर एक ऐसा मॉडल तैयार किया है जिससे पौधों से बिजली का उत्पादन किया जा सकता है। साथ ही धान की खेती को भी यहां दर्शाया गया है। दिल्ली से आई छात्र बीनू ने कहा कि यहां पर जो मॉडल बनाया गया है उसके जरिए पौधों से बिजली का उत्पादन किया जाना प्रदर्शित किया गया है।
अभी भी देश में कई ऐसे गांव हैं जहां बिजली नहीं है। इस मशीन के जरिए वहां पर बिजली का उत्पादन किया जा सकेगा, जिससे लोग खुशहाल जिंदगी जी सकेंगे।
हमने जीवित पौधों से बिजली उत्पन्न की है। इसका आइडिया हमें हमने YouTube पर देखा कि हम आलू से, सेब से भी बिजली उत्पन्न कर सकते हैं, तो हमने सोचा क्या जीवित पौधों से बिजली उत्पन्न की जा सकती है। उससे नीदरलैंड में एक्सपेरिमेंट हो चुका है, वहाँ से हमें इसका डाटा मिला। हमने इसमें इलेक्ट्रोड बनाई है जो कि कोई भी किसान या कोई भी व्यक्ति कोयले की मदद से आसानी से इन्हें बना सकता है, जिसके द्वारा बिजली उत्पन्न की जा सकती है। धान पूरे भारत में सबसे ज़्यादा प्रचलित है और इसका उत्पाद सबसे ज़्यादा किया जाता है। इसके साथ हमें बिजली उत्पन्न करने के लिए एक गीला साधन चाहिए था, जिसके लिए यह एक एकदम सही खेत था हमारे लिए। और इसके साथ में एक बड़ी समस्या आती है पराली की। पराली बचने के बाद इसे जला दिया जाता है, जो कि प्रदूषण का एक बहुत बड़ा मुख्य कारण है। इससे हम मशरूम कल्टीवेशन में इस्तेमाल कर रहे हैं।
हिमाचल प्रदेश से पहुंचे विद्यार्थी रोहित शर्मा और उनकी गाइड टीचर किरण ने मिलकर चुंबकीय ऊर्ध्वाधर अक्ष पवन टरबाइन का मॉडल तैयार किया है। इस मॉडल की सबसे खास बात यह है कि घरेलू उपकरण को, जो कि ए सी सप्लाई वाले होते हैं, उसे डी सी में बदलकर ऊर्जा की बचत में उपयोगी होगा। इसका सबसे बड़ा कारण मशीन पोर्टेबल है, जिसे एक जगह से दूसरी जगह पर शिफ्ट किया जा सकता है। इस मशीन से घर के अंदर फ्रिज, कूलर और अन्य कई मशीन जो बिजली से चलने वाले हैं, सारे यंत्र इसमें लगे बैटरी से चौबीस घंटे तक चल सकते हैं। ये मशीन हवा के जरिए चलती है, साथ ही हवा की गति के बदलाव से इस मशीन पर कोई फर्क नहीं पड़ता। यह मशीन अपना काम स्वयं करती रहती है।
तो जैसे कि जनरली में जो विंड मिल होते हैं उसमें बियरिंग्स का यूज़ किया जाता है, जिससे उसका मेंटेनेंस कॉस्ट बढ़ जाता है, क्योंकि हमें बार बार उसमें ऑयलिंग करनी पड़ती है। अगर हम उसमें ऑयलिंग नहीं करेंगे तो उसमें जंग लग जाता है, जिससे हमें उसको रिप्लेस करना पड़ता है। और एक्चुअली वो हॉरिजॉन्टल होते हैं, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए मैंने एक, अपना एक मॉडल बनाया है जिसका नाम है वर्टिकल एक्सिल विंड टर्बाइन। इसमें मैंने मैग्नेट्स की मदद से इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट किया है। तो ये जो रोटेटिंग पार्ट है इसका नाम है रोटर। इसमें एक सेंटर में एक परमानेंट मैग्नेट प्लेस किया हुआ है और इसके नीचे यहाँ पर नियोडियम मैग्नेट्स प्लेस्ड है, जो अभी तक के सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मैग्नेट्स है। और ये जो फिक्स्ड पार्ट है इसका नाम है स्टेटर। इसमें भी एक ये जो फिक्स्ड पार्ट है यहाँ पर इसका इसमें भी एक ऐसा ही परमानेंट मैग्नेट लगा हुआ है, पर वो अपोजिट डायरेक्शन में लगा हुआ है ताकि ये रिपेल कर सके और ताकि ये रिपेल कर सके और ये हवा में लेविटेट कर सके।
इधर देख के बोलो बेटा।
इसमें एक ब्रिज रिएक्टिफायर, एक डिवाइस है ब्रिज रिएक्टिफायर, उसकी ज़रूरत पड़ेगी जो हम यहाँ पर मॉडल के आगे यहाँ पर प्लेस करेंगे, जिससे कि वो जो ए सी वोल्टेज है वो उसको डी सी में कन्वर्ट कर देगा।
अगर हम इसको अपने छत पे रखेंगे और इसके साथ एक बैटरी प्लेस करेंगे, जब हम इसमें जब ये घूमेगा हवा से, तो जब ये घूमेगा तो वो जो जनरेट होगी इलेक्ट्रिसिटी उसको हम डायरेक्टली स्टोर कर सकते हैं बैटरी के अंदर, और जब हमें उसकी ज़रूरत पड़ेगी तो हम उससे बैटरी से कुछ भी कर सकते हैं, अपने होम अप्लायंसेस चला सकते हैं, fans, T V etcetera.
Science fair में गोवा से आई छात्रा तनिष्का और उनकी शिक्षिका सिद्धि सिद्धेश ने मिलकर एक ऐसा मॉडल तैयार किया है जिसके जरिए समुद्र में चलने वाली जहाज, जिससे तेल की काफ़ी मात्रा पानी में निकलती है और जो जीव जंतुओं के लिए बहुत नुकसानदायक होता है, जिससे उनकी जान की खतरे भी होते हैं। गोवा से आए हुए छात्रा तनिष्का ने जानकारी देते हुए कहा कि जहाज के जरिए निकलने वाले तेल को कम करने के लिए यह मॉडल लाभदायक है।
मेरा जो ये मॉडल है वो समुंदर में जो जो शिप्स टकराने पर जो ऑयल स्पिल होती है उनको हम बायो फिल्टर से कैसे निकाल सकते हैं ये दिखाया है। ये जब समुंदर में ये ऑयल लीक होती है तो इस पंप के द्वारा वो ऑयल इस फिल्टर में चली जाएगी। इस फिल्टर में मैंने मॉस डाला है, ये मॉस ऑयल को एब्जॉर्ब करेगा और क्लियर पानी समुंदर में छोड़ देगा। ऐसे इससे हम जो मछलियाँ होती है इनके लिए वो ऑयल हानिकारक है, इसलिए ये ऑयल हम निकाल कर वो मछलियाँ भी सेफ रहेंगी ना। ऐसे मुझे ये प्रेरणा जब जब मेरे डैडी ने मेरे घर पर जब मछलियाँ लाई थी तो उनके से डीज़ल की स्मेल आ रही थी, तो मैंने उस पर मतलब स्टडी की। फिर मैंने एक आर्टिकल भी मुझे मिला नेट पे डॉक्टर नंद कुमार कामत का, जो कि बोल रहा था कि पानी में, समुद्र के पानी में जो मछली मछलियाँ जो होती है उनके लिए ये ऑयल का टॉक्सिन है। तो मैंने इस पर स्टडी की, फिर मैंने इसमें ये बायोफिल्टर्स पाए।
जवाहरलाल नेहरू साइंस फेयर में देश भर से आए हुए बच्चों ने विभिन्न प्रकार के मॉडल यहां प्रदर्शित किए हैं। सभी मॉडल आधुनिक तकनीक को दर्शा रहा है, साथ ही विज्ञान, गणित और पर्यावरण से जुड़ा संदेश भी इससे मिल रहा है। Bureau report, Desh T V.
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को subscribe करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। Desh T V, we report, you decide.